हलोब दोस्तों, अभी हम लोग for loop के बारे में देखेंगे, कि for loop में किसी element को index कैसे करते है, यसे while loop में एक होता induction variable होता है, जो I होता है, जिसे I 0 से N तरहने जाता है, लेकिन for loop मुइस्की range पर काम करता है, जैसे list है उसके काम करता है, तो for look अगर यूज़ करना और वह index वाला भी facility चाहिए तो कैसे होगा वह देखेंगे तो हम लोग क्या करेंगे कि एक list लेते हैं और उसके सारे element को print करेंगे index operator यूज़ करके जैसे एक list ले लिए 1,2,3,4 और अगर i equal to 0 है तो while look में कैसे लिखते थे while i less than length of l ऐसे लिखते थे और रिखते थे print l of i इसका मतलब क्या हुआ कि i 0,1,2,3 ऐसा होता रहेगा और i equal to i plus 1 और print l of i होता रहेगा तो 1,2,3,4 प्रिंट हो जाएगा सारा ओके यह तो ठीक है यही चीज फॉर लूप में करना है मुझे पहले एक बार इसको execute करके दिखाते हैं run करते हैं id1 it पे और देखिए run हो रहा है success हो गया 1,2,3,4 output आगया ओके यही चीज करना है लेकिन for loop यूज़ करके करना है ताकि और अच्छा आपको understanding हो कि for loop और while loop काम कैसे करता है तो हम लोग इसके लिए क्या करते है for i in i ने j लेते हैं i को use कर लिए j in range 0,len l एक parentheses और हो गया print l of j तो for loop में ऐसे करेंगे क्यों ऐसा हुआ क्योंकि देखिए for loop जो हो हमेशा range पर काम करता है तो अभी list l को तो नहीं ले सकते हैं क्योंकि l में variable 1 से शूरू हो रहा है तो एक range बनाएंगे जो कि 0 से शूरू हो रहा है और list में जितने element है वहां तक जाता है तो for i from 0 to l, length of l है, कितना है length of l, 4 ठीक है और print range l of j और आप j को भी print कर लीजिए यहां तकि और अच्छे से पता चाहिए ठीक है यहां पर दिख जाते हैं printing printing for loop using for loop अभी देखी क्या output आता है id1 पर क्लिक कर दिये compile हो रहा है और आप आप देखी का है printing using for loop 0 1 2 3 और यह लिस्ट का element है 1 2 3 4 अब जो रेंज कंस्ट्रक्ट किया है आप एक चीज़ देखी गया पर जीरो शुरू हो रहा है और length of l तक जा रहा है length of l कितना है 4 तो 0 से 4 तक जा रहा है लेकिन 4th element तक नहीं जाएगा वो 3 तक ही जाएगा ओके रेंज जो है यह यह last element को include नहीं करते है लास्ट element बचा रहता है जीरो शुरू होता लास्ट element को include नहीं होता है ओके यह हो गया for loop using behaving making for loop look like while loop ठीक है वह यूज करको बता रहता है इससे आपको पता चलिया है कि while loop और for loop में relation कैसा है आप कैसे while loop for loop को while loop के जैसा use कर सकते है ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही अगर आपको कोई question है तो comment पर लिखे और आगे और for loop पे चर्चा करेंगे अभी इसमें बहुत सारे चीजे बताना है range जो एक function है range क्या करता है एक range construct कर देता है और यह करता है एक रेंज करते है और लेंथ एल के फाइनल वाल्य जो है वह फाइनल वाल्य दे रहा है यह कि लेंथ अपल कितना है पोर तो जिरो से फोर तक का रेंज है कि टेकिन जोसमें 0,1,2,3 सिर्फ 4 एलिमेंट जाएगा पोर तक जे नहीं जाएगा जे का वैलू 3 तक ही जाएगा यह रेंज का मतलब होता है लास्ट एलिमेंट हिल्कूड नहीं रता है तो इस वीडियो में इतना है धन्यवाद